या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माता शक्ति के अनेक रूप हैं। उन रूपों में आज हम आप लोगों के सामने माता ज्वाला के बारे में चर्चा करेंगे और जानेंगे माता ज्वाला के बारे में और उनकी महिमा के बारे में। ज्वाला देवी का मंदिर हिमाचल प्रदेश के ज्वालामुखी नामक गांव में ऊंची पहाड़ियों पर स्थित है। कहा जाता है कि यहाँ माँ शक्ति की नौ ज्वालाएं प्रज्वलित है। माना जाता है कि देवी सती की जीभ इसी जगह गिरी थी। इस मंदिर को ज्वालामुखी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। ज्वाला देवी का मंदिर देवी के इक्यावन शक्ति पीठों में से एक है। यह हिन्दू धर्म के प्रमुख तीर्थ स्थानों में शामिल है। ज्वालामुखी देवी हिमाचल प्रदेश में कांगड़ा से 30 किलोमीटर दूर स्थित है। ज्वालामुखी मंदिर को जोता वाली का मंदिर और नगरकोट भी कहा जाता है। कालीधर पर्वत की शांत तलहटी में बसे इस मंदिर की विशेषता यह है कि यहाँ देवी की कोई मूर्ति नहीं है। ज्वालामुखी मंदिर को खोजने का श्रेय पांडवों को जाता है। मान्यता है कि यहाँ देवी सती की जीभ गिरी थी। यहाँ पर पृथ्वी के गर्भ से नौ अलग-अलग जगह से ज्वाला निकल रही है, जिसके ऊपर ही मंदिर बना दिया गया है। इन नौ ज्योतियों को महाकाली, अन्नपूर्णा, चंडी, हिंगलाज, विंध्यवासिनी, महालक्ष्मी, सरस्वती, अंबिका, अंजी देवी के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर का प्राथमिक निर्माण राजा भूमि चंद ने करवाया था। बाद में महाराजा रंजीत सिंह और राजा संसार चंद ने 1835 में इस मंदिर का पूर्ण निर्माण कराया। यहाँ दधकती ज्वाला बिना घी, तेल, दिया और बाती के लगातार जलती रहती है। यह ज्वाला पत्थर को चीर कर बाहर निकलती प्रतीत होती है। ज्वाला मंदिर से संबंधित बहुत सारे कथाएं लोगों के बीच प्रचलित है। इनमें से एक कथा है अकबर और ध्यानु भक्त की कथा। मुगल बादशाह अकबर और देवी माँ के परम भक्त ध्यानु भगत से जुड़ी कथा खास प्रचलित है। हिमाचल निवासी ध्यानु भगत काफी संख्या में श्रद्धालुओं के साथ माता के दर्शन के लिए जा रहा था। इतनी बड़ी संख्या देखकर अकबर के सिपाहियों ने उन्हें रोक दिया और बंदी बनाकर अकबर के दरबार में पेश किया। अकबर ने पूछा, तुम इतने आदमियों के साथ कहाँ जा रहे हो? ध्यानु ने उत्तर दिया, मैं ज्वाला माई के दर्शन के लिए जा रहा हूँ। मेरे साथ जो लोग हैं वह भी माता जी के भक्त हैं और यात्रा पर जा रहे हैं। इस पर अकबर ने कहा, अगर तुम माता के सच्चे भक्त हो तो देवी माता अवश्य तुम्हारी इज्जत रखेंगे। इम्तिहान के लिए हम तुम्हारे घोड़े की गर्दन अलग कर देते हैं। तुम अपनी देवी से कहकर दोबारा उसे जिंदा करवा लेना। इस प्रकार घोड़े की गर्दन काट दी गई। ध्यानु ने बादशाह से एक माह की अवधि तक घोड़े के सिर व धड़ को सुरक्षित रखने की प्रार्थना की।
अकबर ध्यानु की बात मानते हुए उसे आगे की यात्रा की अनुमति दे दी। ध्यानु साथियों के साथ माता के दरबार में पहुंचा। उसने प्रार्थना की कि मातेश्वरी, आप अंतर्यामी हैं। बादशाह मेरी भक्ति की परीक्षा ले रहा है। मेरी लाज रखना, मेरे घोड़े को अपनी कृपा व शक्ति से जीवित कर देना। माना जाता है कि अपने भक्त की लाज रखते हुए माँ ने घोड़े को फिर से जिंदा कर दिया। यह सब कुछ देखकर बादशाह अकबर हैरान हो गया। अकबर ने अपनी सेना के साथ मंदिर की तरफ चल पड़ा। मंदिर पहुंचने पर सेना ने मंदिर में पानी डलवाया, लेकिन माता की ज्वाला नहीं बुझी। तब जाकर उसे माँ की महिमा का यकीन हुआ। उसने माता के आगे सिर झुकाया और सोने का छत्र चढ़ाया, लेकिन माता ने वह छत्र कबूल नहीं किया। कहा जाता है कि वह छत्र गिरकर किसी अन्य पदार्थ में परिवर्तित हो गया, जिसे आज भी मंदिर में देखा जा सकता है। मंदिर में विशालकाय चांदी के दरवाजे हैं। इसका गुंबद सोने की तरह चमकने वाले पदार्थ की प्लेटों से बना हुआ है। मुख्य द्वार से पहले एक बड़ा घंटा है। इसे नेपाल के राजा ने प्रदान किया था। पूजा के लिए मंदिर का आंतरिक हिस्सा चौकोर बना दिया गया है। प्रांगण में एक चट्टान है जो देवी महाकाली के उग्र मुख का प्रतीक है। द्वार पर दो सिंह विराजमान हैं। रात को सोने से पहले जाने वाली आरती का यहाँ विशेष महत्व है। यह आरती बेहद अलग होती है। ज्वाला देवी शक्ति पीठ में माता की ज्वाला के अलावा एक अन्य चमत्कार देखने को मिलता है। माता के मंदिर के पास ही गोरख डिब्बी है। यहाँ एक कुंड में पानी खौलता हुआ प्रतीत होता है, लेकिन जब उस पानी को छुआ जाता है तो पानी ठंडा रहता है। प्रत्येक साल बहुत सारे भक्तगण माता ज्वाला के दर्शन करने के लिए जाते हैं। अगर आप भी माता ज्वाला के दर्शन करना चाहते हैं तो आपको यह जान लेना जरूरी है कि माता के दरबार कैसे जाया जाता है। वहां जाने के लिए आपको तीन तरह की सुविधाएं मौजूद है, जिसमें आप हवाई जहाज, रेल और बस तीनों से जा सकते हैं। अगर आप वायु मार्ग से जाना चाहते हैं तो jwala_mandir के सबसे निकटतम हवाई अड्डा गग्गल में है, जो कि jwala_mandir से 46 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। गग्गल पहुंचकर आप वहां से ज्वाला देवी मंदिर के लिए टैक्सी आसानी से कर सकते हैं। अगर आप ट्रेन मार्ग से जाना चाहते हैं तो jwala_mandir का निकटतम रेलवे स्टेशन पालमपुर है। वहां से पहुंचकर आप आसानी से टैक्सी या कैब की सुविधा से मां ज्वाला देवी के मंदिर तक आसानी से पहुंच सकते हैं। ज्वाला देवी मंदिर सड़क मार्ग से जाना चाहते हैं तो आपको दिल्ली और शिमला जैसे बड़े-बड़े शहरों से बस या टैक्सी की सुविधा आसानी से मिल सकती है। तो साथियों, आज हमने आप लोगों से माता ज्वाला के बारे में चर्चा की। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही आपके जो भी सुझाव हो हमें कमेंट बॉक्स पर अवश्य लिखें। jai_jwala_mata।